दोस्तों खाना खाने का मज़ा असली तभी आता है जब सब्जी लाजवाब हो तो आज में आपके लिए ले कर आए बारिस के मौसम में मिलने वाली कोडा की सब्जी इसे खिकसा या कंटोला भी कहा जाता है अलग अलग जगे अलग अलग नाम दिया जाता है आज इसे हम पसंदात मेरे चैनल को लाइक चैनल पे नवह प्लीज चैनल को सब्स्राइब जरूर कीजिएगा तो चलिए स्टार्ट करते हैं बनाना एल्लो एब्रीवान मैं हूं सीला विलकम बैक माई चैनल को किम भी सीला में तो फ्रेंश कैसे आप लोग आई उप लोग बहुत अच्छ हो तो आज की मेरी रेस्ट भी है कोड़ा के सब्जी यानि यह हमारे हां खिकसा बोला जाता है तो यह मैंने छोटा वाला देशी जो खिकसा था उसको लिया बहुत ही फ्रेश और ताजा है इसको में धोक अच्छे साफ कर लिया था अब इसको हम कट कर लेंगे तो बहुत प करता नहीं था अब हमने करा ही में तेल रख तिया है और हम आप जो भी यूज करते हो खाने में जो भी यराप उब उसको ले सकते और हम से में बड़े चम्हार्यों दो 생्वाटिन तेल रा Sheikh और इसमें दो bever कर 변 Rohatश पर उसमें बहुत ज्यादा ऐल हो जाता है तो अभी स्म है नमाइक टेस्ट के कोडिंग इसको हम फ्राइ करते रहेंगे जब तक हल्का सा सॉफ्ट नहीं होने लगता है वो कांटीनु चलाते रहेगा इसको जलाना नहीं है नहीं तो जल जाएगा हाई फ्लेम रहता क्योंकि तो अभी देखिए पक्के ऐसा हो गया सॉफ्ट हो गया हल आगे कि त्यारी तो मैंने सेम वही कडाही ले लिए है उसमें फिर मैंने मौस्ट्र रायल डाल दे इसमें डाला मैंने एक चमास जीरा जीरे को थोड़ा सा तरकने देंगे उसके बाद जाएगा इसमें कुछ लहसं कर लिया कट कर लिया एक हरी मिच और एक साबूत लाल इनको भी हलका सा चलाते हुए हैं चलते हैं और उतकर सेक्षानी के-लिए अब डालेंगे इसमें बादस muchís गए मैंने पचा लिया है इसको बी मुचलने अपयान के बिल्कुल भ्राउन कर दे बस हलका सा गोलन ब्राउन होने तक चलाते हुए पका लेंगे तो प्याज अभी पकर तयार हो गया है देख सकते हो आप कलर चेंज कर दिया है अब इसमें जाएंगे कुछ और मसाले सबसे पहले जाएगा इसमें हाफ चमच हल्दी पाउडर एक चमच भर के धनिया चमच भर के अमने कस्मेरी लाल मिटी डालती है तीकी नहीं होती पर इससे कलर बहुत अच्छा आएगा मसालों को हल्का सा पकाएंगे बस दो सिकेंड के लिए उसमें डाल देंगे थोड़ा सा पानी ताकि मसाले जले नहीं अब इसमें जाएगा फाइन चॉप टमाटर तो अब थे यान की खुड़ाएंगे क्योंकि हमने खिक्षा देल virus और शबर्ला जाएंगे थोड़ा सा पानी बस दो साथा की टमाटर चाहिसे राएगा कि मसालों आप पका पूरी तरह तो अब इसमें जाएंगे जो इसको फीक्रिट ज़ोचिंगे खशना है arts जबद सब्सक्राइब करें और मसालों के साथ अच्छे से मिक्स कर देंगे इनको हम काफी देर तक मिक्स करते रहेंगे ताकि एक एक कोड़े में मसाला और हो जाए हमारा तो ये सब्जी बहुत ही जल्दी बनकर तयार होती है और इसको बीच में 2-3 मिनट के लिए हमने ढग दिया थ हुई देखने में लग रहे जितनी ज़्यादा टाइम टिक उससे कहीं ज़्यादा खाने में अच्छी है तो अगर आपको जड़ा सब्सक्राइब पसंद आई है तो प्लीज एक लाइक कर देए चैनल पे नए है प्लीज चैनल को सब्क्राइब कर देए जब अकल में बेल देख पुरूंसे कमें तो अक्षाइब करे जा में सब्सक्राइब कर देए है तो अक्षा।